नमस्कार आप देख रहे हैं HBN News चंद्र राशी अधारीत पुकार नाम अनुसार आज राशी के अनुसार कैसा हो सकता है आपके लिए दिन आईए जानते हैं मेश राशी आज का दिन कई अनुभवों से युक्त होगा आपकी सफलता के कारण आपकी कृति बढ़ेगी परिवार में सुक शान्ती बनी रहेगी लेकिन नीजी खर्च बढ़ेंगे समय का दुरिप्योग ना करें व्रिशब राशी आई से अधिक खर्च ना करें दामपत्य जीवन सुखद रहेगा आपके प्रयासों से व्यवसाई का तनाव समाप्थ हो सकेगा कारुबार में ने प्रस्ताव मन में उत्सा पैदा करेंगे लेकिन आज खान पान में विशे सावधानी रखें मिथुन राशी आज व्यवपार में अधिक लाप प्राप्ति के योग है कारे व्यवसाई में सफलता मिलने की संभावना है दोस्तों के साथ आज यात्रा के योग बन रहे है ध्यान रहे जोखिम भरे कारे से बचे साथी आज किसी से मजाक ना करे अन्यथा मुसीबत हो सकती है करक राशी आए में व्रिधी की संभावना के बीज प्रतियोगी परिक्षा में प्रत्यन करने पर सफलता मिलेगी पिता से मन मुटाओं के बीज क्रोध ना करे ध्यान रहे आज किसी को नीचा दिखाने का प्रयास ना करे सिंग राशी आए में व्रिधी के साथ ही अपनी बुद्धिमानी से आर्थिक इस्तिती सुधरेंगे संतान उज्वल भविश्य की ओर अगरसर होगी दिन के शुरुवास से ही कार्य प्रभावित होंगे लेकिन जल्दबाजी में कोई काम ना करे कन्या राशी आज यश्य मान प्रतिष्टा में व्रिधी होगी जीवन साथी की भावनाव को समझे व्यपारिक इस्तिती आशा जरक रहेगी दोस्तों से भेट उपहार मिलेगा तूला राशी मित्रो के शहयोग सी नीजि समस्या का समधान होगा व्यपार में प्रगति की योग के साथी आर्टिंग निवेश लाबदायक रहेगा लेकिन अधिकारू का गलत प्रयोग ना करे वरिश्यक राशी, लंबे समय के बाद वैपार में लाबकारी परिवर्तन हो सकते है मानसिक ध्रिंटा से निर्णेह लेकर काम करे, समय अनुकुल है, उसका सदिप्योग करे, यातरा संभव है धनुराशी, कार के प्रतिधिन्टा आपको आज कारे में अनुकुल सफलता दिलवाने वाली है विरोध की संभावना के बेश नौकरी में तबादलग वपद्दोनिती के योग है, आज धार्मिक आस्था बढ़ेगी मकर राशी, व्यवसाइक नविन गतिविधिया लाबकारक रहेंगी, बुद्धी चातूरे से अनिक कारे सफल होंगे जीवन साथी के वहवार में उगरता रहेगी, लेकिन आप क्रोध ना करे कुम्भ राशी, आज दिन वैस्ता से पुन्ड रहेगा, व्यवसाइक नविन गतिविधिया लाबकारक रहेंगी जीवन साथी के वहवार में उगरता की संभावना के बेच, घर परिवार में मांगलिक आयोजनों में व्यस्त रहेंगे मीन राशी, आप व्यर्थ के दिखावे वह आडंबरों से दूर रहे, अन्यता दिकते बढ़ सकती है नेजी जीवन में भी ध्यान दे, संतान के रुखे वहवार के कारण मन अप्रसन रहेगा, व्यपार में मन नहीं लगेगा एक तका राज चलेगा, हिंदु मुस्लिम साथ चलेगा मुश्किल इस राह में मुस्कान नहीं छोड़ूंगी, उचाई की चाह में स्वभिमान नहीं छोड़ूंगी महुआ विधान सभा शेत्र के दून प्रखंड के अलतरगत, विभिन पंचायतों में पिछले तीन सालों से मेडिकल कैम्प लगा कर लोगों की सेवा मित्तत पर कोरोना जैसे महामारी को आए हुए पाच महीने हो गए, जब शहर के सारे डॉक्टर और हॉस्पिटल बंध है, लेकिन इन्होंने इस सेंकट के घड़ी में भी लोगों की सेवा मिल लगे हुए है, अपने अस्पताल के माध्यम से पिछले पाच महीनों से कोरोना वाइरस जैसे खतरनाग बिमारी से बचने के लिए लोगों के बीच साबुन, मास्क का वित्रन और लोगों के बीच घुम घुम कर इस बिमारी के खिलाब सजग रहने की सला दी महुआ विधान सभा शेत्र में मेडिकल कैप के दोरान फ्री दवा का वित्रन क्यों करी विचार ठीक तो है नितिश कुमार डॉक्टर आस्मा परवीन प्रदेश महासचीव जदियू बिहार श्रभावी विधायक प्रत्याशी महुआ विधान सभा 126 संस्थान मिश्या क्लिनिक प्राइवेट लिमिटेड जोहरी बाजार हाजिपूर वैशाली झाल